नमस्कार विद्यार्थियों, श्री प्रताप सिंह बारहठ राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय शाहपुरा के भूगोल विभाग के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत, अभिनंदन। आज हम B.A.part तृतीय तथा M.A.final के अंतर्गत भारत का भूगोल पेपर के भारत भूगर्भिक संरचना विषय पर इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे। भारत की जो भूगर्भिक संरचना है वह किस प्रकार की है, भूगर्भिक संरचना को कितने किस खंडों में विभाजित किया गया है, उन सब का अध्ययन करते हुए आज हम इसमें सबसे प्राचीन भारत की चट्टानी समूह आर्कियन क्रम की चट्टानों का एक सामान्य अध्ययन करेंगे, उनकी मुख्य विशेषताओं की चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि भूगर्भिक संरचना किसे कहते हैं। भूगर्भिक संरचना का तात्पर्य जिस धरातल, जिस भूमि का हम की हम बात कर रहे हैं, जिस भूमि की मुख्य विशेषताएं जो कि हमें दिखाई देती है, उनके भीतर जो चट्टानी समूह है उसमें चट्टानों के प्रकार, उसका चरित्र, उसका ढाल, मृदा की भौतिक और रासायनिक विशेषताएं, खनिजों की उपलब्धता जैसे धात्विक खनिज हैं या अधात्विक खनिज हैं, इन सभी विशेषताओं को सम्मिलित रूप से अर्थात भूमि के भीतरी भाग में पाई जाने वाली शैल संरचनाओं के संगठन, उनमें पाए जाने वाले खनिज तत्वों के संयोजन के आधार पर हम उस भूमि या उस क्षेत्र की भूगर्भिक संरचना का निर्धारण करते हैं। चट्टानों की प्रकृति से लेकर चट्टानों की प्रकृति से तात्पर्य हम लेते हैं कि चट्टानें कोमल हैं या कठोर हैं, चट्टानें जल में घुलनशील हैं या अघुलनशील हैं, चट्टानें रंध्रयुक्त हैं या अरंध्रयुक्त हैं। इस आधार पर वहाँ का एक अलग-अलग क्रम का रूप हमें दिखाई देता है। हम अगर इस मानचित्र के रूप में हम आगे देखेंगे तो जो मानचित्र आपको दिखाई दे रहा है उसमें अलग-अलग प्रकार की शैल संरचनाएं जो अलग-अलग कालखंडों में बनी हैं उनको छायांकित रूप में दर्शाया गया है। हम भारत की भूगर्भिक संरचना को जैसे मानव इतिहास को हम विभिन्न खंडों में विभाजित करते हैं, उसी प्रकार से भूगर्भिक संरचना को भी हम विभिन्न कालखंडों में विभाजित करके उनका अध्ययन करेंगे। क्योंकि भारत एक प्राचीनतम भूखंड है, यहाँ प्राचीनतम पूरा कैम्ब्रियन काल की शैलों से लेकर नवीनतम सेल समूह, जिनको हम क्वाटरनरी युग की सेल कहते हैं, सेल संरचना पाई जाती है। अब यहाँ प्रश्न आता है कि पूरा कैम्ब्रियन सेल से लेकर क्वाटरनरी जो सेल क्रम है, इनके नामकरण करने की जो प्रक्रिया है, वह पृथ्वी का जब हम विभाजन विभिन्न युगों में करते हैं, सेल संरचनाओं का अध्ययन करने के लिए हम उनसे कुछ खंडों में विभाजित करते हैं तो हम मुख्य रूप से सबसे पहले उसे महाकल्प में विभाजित करते हैं और जब हम महाकल्प में विभाजित करते हैं तो हम चार महत्वपूर्ण महाकल्प निर्धारित करते हैं, फिर उन्हें कल्प में विभाजित करते हैं और फिर उन्हें युग में विभाजित करते हैं। तो जो पहला महाकल्प है उसे हम प्री कैम्ब्रियन महाकल्प कहते हैं। प्री कैम्ब्रियन महाकल्प लगभग सत्तावन करोड़ वर्ष से चार अरब अस्सी करोड़ वर्ष पहले का काल क्रम माना जाता है। दूसरा जो महाकल्प है उसे पुराजीवी या सिनोजोइक महाकल्प के रूप में हम जानते हैं, जो कि चौबीस पाँच करोड़ वर्ष से सत्तावन करोड़ वर्ष पुराना है। इसमें इस पुराजीवी महाकल्प को पुनः छह कल्पों में विभाजित किया गया है, जिनके नाम Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous तथा पर्मियन है। उसी से हम जब आगे बढ़ते हैं तो हम मध्यजीवी महाकल्प के अंतर्गत तीन खंड करते हैं। मध्यजीवी महाकल्प का समय हम 6.5 करोड़ वर्ष से 24.5 करोड़ वर्ष रखते हैं। इसे हम ट्रियासिक, जुरेसिक और क्रिटेशियस में विभाजित करते हैं। जो नवीनतम क्वाटरनरी युग की सेलें हैं उन्हें हम सिनोजोइक महाकल्प के अंतर्गत सम्मिलित करते हैं। इसके भी हम दो खंड करते हैं, तृतीयक और चतुर्थक खंड। तृतीयक खंड के अंतर्गत हम मुख्य रूप से पुरानूतन, आदिनूतन, अधिनूतन, अल्पनूतन और अतिनूतन पांच खंड करते हैं तथा चतुर्थक जो है क्वाटरनरी कल्प, जो नवीनतम कल्प है, उससे हम पुनः अत्यंत नूतन और अभिनव नूतन दो खंडों में विभाजित करते हैं। मुख्य रूप से जो अभिनव काल है वो दस हजार वर्ष पहले से माना जाता है। हम भारत की जब बात कर रहे हैं तो हम भारत को तीन स्पष्ट भागों में विभाजित करते हैं। एक भाग है हमारा प्रायद्वीपीय भारत। प्रायद्वीपीय भारत प्राचीनतम शैलों से निर्मित है।
जो कि गोंडवाना लैंड का भाग है। हिमालय दूसरा भाग है, जो नवीन वलित पर्वत श्रेणियों तथा सागरों में निक्षेपित नवीन अवसादी शैलों से निर्मित है। तीसरा है गंगा सिंधु ब्रह्मपुत्र का मैदान। उक्त दोनों जो भूखंड हैं, उन दोनों भूखंडों के निर्माण के पश्चात दोनों के मध्य नवीन जलोढ़क द्वारा यह मैदानी भाग का निर्माण हुआ है। अगर हम भारत के मानचित्र को देखें तो ये जो मुख्य रूप से भाग है, संपूर्ण भाग, यह भाग मुख्य रूप से गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। यह क्षेत्र कहलाता है प्रायद्वीपीय भारत, गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। ये कठोरतम सेल समूह है, अति प्राचीन पुराक्रेम्बियन कालीन सेल समूह है। दूसरा जो हिमालय रीजन है, ये हिमालय जो भाग है, अगर हम थोड़ा सा पीछे जाकर आपको पृथ्वी के संदर्भ में बात करें तो पृथ्वी के भागों को हम दो भागों में बांटते हैं। एक कहलाता है अंगारा लैंड, जो कि आप लोग इस नाम से वाकिफ़ हैं। दूसरा भाग कहलाता है गोंडवाना लैंड। अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड के मध्य का जो भाग था वो एक जलीय भाग था, जिसको हम कहते थे टेथिस सागर। टेथिस सागर। तो जो अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड में आपस में टकराव हुआ, गोंडवाना लैंड जब अंगारा लैंड से टकराता है तो अंगारा लैंड में टकराने के कारण ये उत्तर का जो भाग था ये अंगारा लैंड था और ये जो मध्यवर्ती भाग है पूरा का पूरा टेथिस सागर का अवशेष था। जब अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड आपस में टकराते हैं, उन टकराने की प्रक्रिया में जो टेथिस सागर का मलबा था, जलोढ़क था, वह जलोढ़क वलित होकर वलित पर्वत के रूप में बना और वह वलित पर्वत हिमालय का नाम से जाना जाता है। तो यह जो क्षेत्र है, यह क्षेत्र जलोढ़क के वलन की प्रक्रिया से ऊपर उठने से एक वलित पर्वत श्रेणियाँ बनी। चूँकि इनमें जो सेल समूह है वो सागरों में निक्षिप्त अवसादी जलज चट्टानें हैं, इसलिए ये अवसादी सेल समूह यहाँ प्रमुखता से पाया जाता है। इन दोनों के मध्य जो मैदानी खंड है, ये मैदानी खंड भी नवीनतम जलोढ़क जमाव, जब हिमालय का निर्माण हो गया और उसके उपरांत जो एक गर्त बना, उसमें हिमालय से अपरदित करके लाने वाली नदियाँ गंगा, यमुना, घाघरा, गंडक, कोसी, इन विभिन्न जो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ हैं उनके द्वारा नवीनतम जलोढ़क का जमाव निरंतर यहाँ किया गया, उससे गंगा ब्रह्मपुत्र मैदान का निर्माण हुआ। आगे हम बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि तीनों भागों में स्पष्ट रूप से एक दूसरे से भिन्न है। क्योंकि स्पष्ट रूप से एक दूसरे से भिन्न होने का कारण क्या है कि प्रायद्वीपीय पठार प्राचीनतम शैल समूह से निर्मित है, हिमालय नवीन वलित अवसादी शैलों से निर्मित है तथा गंगा ब्रह्मपुत्र का जो मैदान है वो अति नवीन भूभाग है, जो कि अभी भी निर्माण की प्रक्रिया से गुजर रहा है। समय के विभिन्न कालखंडों में गोंडवाना लैंड का विभाजन हुआ, उसके एक भाग का जो उत्तर में प्रभाव हुआ, उससे भारतीय भूगर्भिक संरचना के विकास में आमूलचूल परिवर्तन हुए। भारत का भूगर्भिक इतिहास हम बात करें तो अपने आप में एक विशिष्ट है, क्योंकि यहाँ जीवाश्म रहित आग्नेय चट्टानों से लेकर कायांतरित चट्टानें तक के तथा नवीनतम जीवाश्म युक्त अवसादी चट्टानें अलग अलग खंडों में पर्याप्त मात्रा में मिलती है और उसी के आधार पर हमें अलग अलग यहाँ का भूगर्भिक समूहीकरण दिखाई देता है। उसी प्रकार हमें अलग अलग खनिज संसाधनों की उपलब्धता मिलती है। हम बात करते हैं भारत की भूगर्भिक संरचना के वर्गीकरण की, तो हम इसे मुख्य रूप से चार प्रमुख समूह में विभाजित करते हैं। पहला पुरा कैम्ब्रियन काल, जो अति प्राचीन आग्नेय चट्टानें हैं जिनमें जीवाश्म की उपलब्धता नहीं है। दूसरा पुराण समूह है, तीसरा द्रविडियन समूह है और चौथा आर्यन समूह है जो नवीनतम समूह है। तो हम मुख्य रूप से भारत की भूगर्भिक संरचना को चार वृहद रूप में विभाजित करते हैं। पुराक्रेम्बियन काल, जिसके अंतर्गत हम पुनः दो प्रकार की सेल संरचनाएं रखते हैं, आर्कियन आर्कियन समूह की सेलें जो अति प्राचीन है, पुराक्रेम्बियन काल की सेल समूह है, और उन्हीं पुराक्रेम्बियन काल की सेल समूह में आर्कियन के अपरदन और निक्षेप से बनने वाली जो सेल समूह है उन्हें हम धारवाड़ समूह की सेल कहते हैं। तो सबसे प्राचीन सेल समूह अगर हमारे यहाँ पर मिलती है तो वह मिलती है आर्कियन समूह की सेलें। आर्कियन समूह की सेलों के अपरदन और निक्षेप से धारवाड़ समूह की सेलों का निर्माण होता है। धारवाड़ समूह की सेलों के अपरदन और निक्षेप के बाद कुछ अगले युग में पुराण समूह की सेलें मिलती है, जिन्हें हम कुड़प्पा क्रम की सेलें कहते हैं। कुड़प्पा क्रम की सेलों के बाद इन्हीं के अपरदन और निक्षेप से अन्य स्थान पर डिपॉजिट होने तथा इनमें समय के साथ ताप और दाब के कारण परिवर्तन होने से जो सेल समूह बनती है वो विंध्यन क्रम की सेलें कहलाती है। इनके उपरांत जो सेल समूह हमें मिलता है वो द्रविडियन समूह है और द्रविडियन समूह के बाद हमें मिलता है आर्यन समूह। आर्यन समूह में सबसे पहले हमें मिलता है गोंडवाना क्रम की सेलें। गोंडवाना क्रम की सेलों के बाद हमें कार्बनीफेरस युग के उपरांत जो सेल समूह मिलती है वो दक्कन ट्रैप मिलता है। दक्कन ट्रैप के बाद तृतीय काल की हमें सेलें समूह मिलते हैं और तृतीय काल की सेल समूह के बाद सबसे ऊपर नवीनतम जो सेल समूह है जलोढ़क है, वो क्वाटरनरी सेल समूह हमें मिलता है। तो यह एक क्रम है जिसमें हमें भारत की भूगर्भिक संरचना को समझने में आसानी रहेगी।
इसी के अंतर्गत हम आज जिस सेल समूह का अध्ययन करेंगे वो है आर्कियन समूह की सेल। आर्कियन समूह की सेलें जिनकी मुख्य विशेषता यह है कि वह सर्वाधिक प्राचीन है तथा पृथ्वी के निर्माण के समय ही इनका निर्माण हुआ था। तो ये पृथ्वी जितनी पुरानी है उतनी ही पुरानी आर्कियन समूह की चट्टानें हैं। ये चट्टानें रवेदार हैं, इनमें जीवाश्म का अभाव पाया जाता है, जीवाश्म नहीं मिलते हैं तथा मुख्य रूप से आग्नेय प्रकृति की यहाँ चट्टानें मिलती है जिनमें नीस, ग्रेनाइट तथा सिस्ट प्रमुखता के साथ मिलती है। तो ये आग्नेय प्रकार की चट्टानें हैं। इनका विस्तार की बात करें तो हम देखिए कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, बिहार के छोटा नागपुर पठार जो कि रांची के क्षेत्र में है, झारखंड वाला क्षेत्र तथा बिहार का कुछ भाग, दक्षिण पूर्वी राजस्थान का लगभग एक लाख सत्तासी हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल आर्कियन क्रम की चट्टानों से आवृत है। महान हिमालय के भी गर्भ भाग में अर्थात काफ़ी भीतरी भाग में भी हमें इस प्रकार की चट्टानी समूह मिलती है। बहुत अधिक कायांतरण के कारण यह चट्टानें अभी अपना मौलिक रूप खो चुकी है। वर्तमान में इनका जो मौलिक रूप है वो समाप्त हो चुका है, ये अत्यधिक कायांतरित हो चुकी है। हम मानचित्र में देखें तो आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि एक क्षेत्र जो दक्षिण पूर्वी राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश से सटा हुआ भाग है, वहाँ हमें आर्कियन क्रम की सेल समूह मिलती है। जबकि एक समूह के रूप में कर्नाटक दक्षिणी भाग में कर्नाटक का क्षेत्र, तमिलनाडु मुख्य रूप से आंध्रा रीजन, उड़ीसा, झारखंड, ये जो क्षेत्र हैं यहाँ मुख्य रूप से ये सेल समूह पाए जाते हैं। ये पूरा का पूरा कठोरतम सेल क्षेत्र है। इनमें मुख्य रूप से बहुत अधिक जो मिनरल पाए जाते हैं वो मिनरल में आप देखिए गोल्ड पाया जाता है, सिल्वर मिलता है, आयरन मिलता है, कॉपर मिलता है, लेड मिलता है, जिंक मिलता है, अभ्रक मिलती है, मैग्नीज मिलता है, टिन मिलता है, टंगस्टन मिलता है, काइनाइट मिलता है, ग्रेफाइट मिलता है, सिलिमेनाइट मिलता है। अर्थात अधिकांश रूप में यहाँ जो सेल समूह मिलते हैं वो किस प्रकार के सेल समूह हैं? धात्विक सेल समूह यहाँ प्रमुखता के साथ मिलते हैं। यह आर्कियन क्रम की सेल समूह की प्रमुख विशेषताएं। हमें क्षेत्र ध्यान में रखना है कि कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और छोटा नागपुर पठारी खंड तथा दक्षिण पूर्वी राजस्थान में आर्कियन क्रम की सेल समूह प्रमुखता के साथ मिलती है।
नेक्स्ट जब हम देखते हैं तो इस सेल समूह को हम तीन स्पष्ट भागों में विभाजित करते हैं। बंगाल नीस सेल समूह के अंतर्गत हम पश्चिमी बंगाल, बिहार, उड़ीसा और कर्नाटक में पाई जाने वाली सेल समूह को रखते हैं, जिनमें कोरापुट और बोलांगीर जिलों में एक खोंडोलाइट श्रेणी के नाम से इन्हीं चट्टानों को हम जानते हैं। उनका नाम हमने रखा है खोंडोलाइट श्रेणी, जो कि मुख्य रूप से कोरापुट और बोलांगीर जिलों में मिलती है। ये खोंड जनजाति के आधार पर इनका नामकरण किया गया है। ये चट्टानें महीन रूप से पत्रित हैं। इनकी पहली पहचान मिदनापुर जिला पश्चिमी बंगाल में हुई थी, इसलिए इसे बंगाल नीस के नाम से जाना जाता है। दूसरी जो समूह है उसे हम बुंदेलखंड नीस कहते हैं। यह बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र, मध्य प्रदेश का बघेलखंड, महाराष्ट्र, राजस्थान, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में ये सेल मिलती है, जो कि कणीय सघन नीस है, सघन कणीय नीस है तथा ग्रेनाइट जैसी हमें दिखाई देती है। तीसरा जो समूह है उसे हम नीलगिरी नीस कहते हैं, जो कि नीलगिरी, पलनी, शिवराई पहाड़ियों में चर्नोकाइट श्रेणी के नाम से जानी जाती है। तमिलनाडु में मुख्य रूप से ये मिलती है। इसका नामकरण जॉब चार्नोक के सम्मान में किया गया था। जॉब चार्नोक एक विद्वान थे, भूगर्भिक जानकार थे, उनके नाम पर इस सेल समूह का नामकरण किया गया था। अरावली में भी इस प्रकार की सेल समूह मिलती है। यह भूगर्भ में भीतरी भाग में मिलती है, इसलिए इसे पाताली नीश के नाम से भी जाना जाता है। इनके आर्थिक महत्व की हम बात करें तो एक खनिज संपदा की दृष्टि से बहुत ही समृद्ध है, क्योंकि भंडार है। अभी हमने खनिज सेल समूह की भी बात करी कि इसमें सोना मिलता है, इसमें मुख्य रूप से लौह अयस्क मिलता है, टिन मिलता है, अभ्रक भी मिलती है। तो मुख्य रूप से महत्वपूर्ण जितने भी खनिज हैं वो इसमें प्रमुखता के साथ मिलते हैं। धात्विक और अधात्विक दोनों ही प्रकार के जो दुर्लभ खनिज हैं वो यहाँ हमें मिलते हैं तथा इन्हीं के क्षरण से कालांतर में धारवाड़ क्रम की सेलों का निर्माण हुआ था। तो, तो हम मुख्य रूप से इस वीडियो में आर्कियन क्रम की जो सेल है, भारत की प्राचीनतम सेल समूह, हमने उनका अध्ययन किया। अगले वीडियो में हम धारवाड़ क्रम की सेलों की विशेषताएं, उनके क्षेत्र और उनके प्रकार के बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।